मैं हूं Firoj Hashmi, आप देख रहे हैं prahar times. diwalI वाले दिन एक बच्ची अपनी पिता को पुलिस के चंगुल से छुड़ाने के लिए पुलिस की जीप पर सर पटक पटक कर रोती फरियाद करती वीडियो हुआ वायरल। वीडियो में इस बच्ची सर पटक पटक कर रोना पूरे पुलिस महकमे को हिला दिया। दरअसल ये मामला है Bulandshahr के खुर्जा इलाके की, जहां पर रोड पर लोग तख्त लगाकर patakhe बेच रहे थे। पुलिस को इसकी जानकारी मिली। Bulandshahr पुलिस सभी patakhe बेचने वाले लोगों को पुलिस की जीप में बैठा लिया। बच्ची को कांस्टेबल ने अलग कर दिया। लगभग छः लोगों को बैठाया था, जिनमें सर पटक पटक कर रोती बच्ची के पिता अनुज अग्रवाल को भी बैठा लिया था। उसके बाद बच्ची अपने पिता को छुड़ाने के लिए पुलिस की जीप पर सर पटक पटक कर रोने लगी। किसी ने इस बच्ची की सर पटकते हुए देख वीडियो बना लिया और वीडियो वायरल कर दिया। फिर ये वीडियो फेसबुक पर, ट्विटर पर व अन्य जगहों पर घूमने लगी और पुलिस पर सवाल खड़े हो गए। जिसके बाद एसएसपी संतोष कुमार ने बताया कि एनजीटी का आदेश था कार्रवाई करने का, कई लोगों पर कार्रवाई भी किया था। दरअसल एनजीटी की गाइडलाइन है प्रदूषण को लेकर। बहरहाल वीडियो वायरल होते ही बच्ची के पिता को छोड़ दिया गया और पुलिस महकमे में लोग उस मासूम बच्ची के घर गए और उसके साथ diwalI मनाई गई। आप देखिए इस पूरे वीडियो में कि आखिर में उस बच्ची की जो है, जो पिता है, उनको जब जीप में बैठाया गया तो बच्ची किस तरह से चिल्ला रही है, किस तरह से पुलिस को आवाज़ दे रही है, किस तरह से सर पटक रही है, इस, इस पूरे वीडियो में आपको दिखाई देगा।